हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel
A K I T solution में।
स्टूडेंट्स, आज हम लेके आए हैं Libre Office Writer की सीरीज, जिसमें आज हम जानेंगे Window Aur Help Menu के ऐसे क्वेश्चंस के बारे में जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये हमारी आज की लास्ट वीडियो होगी जो Libre Office Writer को समाप्त करेगी। तो चलिए जान लेते हैं हम लोग कि Window Aur Help Menu से ऐसे कैसे कैसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो स्टूडेंट्स, हम लोग आ चुके हैं अपने पेज पे और यहाँ पे अगर आपको मैं दिखाऊं तो इसको भी मैंने यहाँ पे तीन कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है कि सबसे पहले हम लोग देखेंगे शॉर्टकट कौन-कौन से आते हैं इन ऑप्शन से, इसके बाद हम देखेंगे मेनू वाइज ऑप्शन और उस ऑप्शंस का यूज देखेंगे कि Window Aur Help Menu में कैसे क्वेश्चंस आपके आते हैं। तो नेक्स्ट हम लोग सबसे पहले वाले स्टेप पे बढ़ चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहला वाला स्टेप मैंने लिया हुआ कौन सा, शॉर्टकट मेथड। अब इस विकल्प की बात करें हम लोग, ऑप्शंस की बात करें, मेनू की बात करें, इन मेनू से सिर्फ तीन ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके triple c और o level के एग्जाम में जो आपके Window Aur Help Menu से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे सबसे पहला आपका क्वेश्चन बनता है कि क्लोज Window की शॉर्टकट की क्या होती है। तो क्लोज Window की शॉर्टकट की जो होती है वो होती है आपका कंट्रोल डब्लू। उसी तरह से पूछा जाता है कि हेल्प की शॉर्टकट की क्या होती है लिब्रे ऑफिस में। हेल्प की जो शॉर्टकट की होती है वो होती है आपका एफ वन। नेक्स्ट अगला जो शॉर्टकट की पूछा जाता है आपके एग्जाम में वो ये पूछा जाता है कि सर्च कमांड की शॉर्टकट की क्या होती है। तो सर्च कमांड की जो शॉर्टकट की होती है वो होती है आपका शिफ्ट के साथ टैब की। ये तो आपका पहला स्टेप हो गया। नेक्स्ट दूसरा स्टेप अगर इसमें देखें, इसका दूसरा जो टाइप क्वेश्चन बनता है ये मेनू वाइज बनता है, यानी ये पूछा जाता है कि कौन सा ऑप्शन किस मेनू में पाया जाता है। तो जिसमें हम अगर सबसे पहले वाले की बात करें तो यहाँ पे दिया गया है क्लोज Window. क्लोज Window जो होती है वो किस मेनू में पाई जाती है? क्लोज Window जो है आपका Window मेनू में पाया जाता है, ठीक है। उसी तरीके से अगला क्वेश्चन पूछता है कि रीस्टार्ट इन सेफ मोड जो होता है वो कहाँ पाया जाता है। तो रीस्टार्ट सेफ मोड आपका हेल्प मेनू में पाया जाता है। नेक्स्ट अगला जो क्वेश्चन इसका बनता है कि donate to Libre Office, donate to Libre Office जो होती है वो कहाँ पाई जाती है? ये भी आपका हेल्प मेनू में पाई जाती है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा दूसरा स्टेप, ठीक। तीसरा अगर हम टाइप देखें, तीसरा टाइप ये है आपका ऑप्शन वाइज, जिसमें आपका न्यू विंडो और डोनेट टू लिब्रे ऑफिस के बारे में पूछा जाता है। इसमें सबसे पहले वाले की बात करें हम लोग न्यू विंडो की, इससे क्या होता है कि इस ऑप्शन की मदद से नई विंडो ओपन कर सकते हैं। अगर आप राइटर यूज कर रहे हैं और उस राइटर की उसी की डुप्लीकेट विंडो चाहिए एक नई, तो इसके लिए आप जो है नई विंडो का ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं। अगला है यहाँ पे donate to Libre Office. Donate to Libre Office जो ऑप्शन होता है वह हेल्प मेनू में पाया जाता है। इससे क्या होता है कि इस ऑप्शन की मदद से लिब्रे ऑफिस कॉरपोरेशन को कुछ पेमेंट आप डोनेट कर सकते हैं। अगर आप लिब्रे यूज करते हैं, लिब्रे को चलाते हैं, तो अगर आपको लिब्रे का फंक्शन, उसके ऑप्शंस अच्छे लगे, आप क्या कर सकते हो, लिब्रे को कुछ आप डोनेट कर सकते हो, जितना भी डॉलर अगर आप करना चाहते हो, ठीक है। तो ये तो हो गए आपके क्वेश्चंस जो हेल्प और विंडो मेनू से पूछे जाते हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर आप नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो स्टूडेंट्स, ये हमारी सीरीज जो राइटर की है वो आज समाप्त हो गई है। नेक्स्ट हम अगले दिन से शुरू करेंगे लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।